नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर निखिल, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बहुत ही इफेक्टिव homeopathic medicine, बहुत ही फेमस मेडिसिन, प्राय प्राय सभी इस मेडिसिन का नाम जानते हैं, जिसका नाम है दोस्तों Rhus tox. Rhus tox का यूज दर्द की कंडीशन में किया जाता है। जब भी कभी दर्द का नाम आता है तो Rhus tox मेडिसिन का नाम आता है। दर्द के अलावा बहुत सारे ऐसे सिम्टम्स हमें देखने को मिलते हैं तो इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। टोटल 16 बीमारियों में इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। आज की इस वीडियो में मैं आपको साथ ही साथ लक्षण के बारे में जानकारी दूंगा कि आपके शरीर में क्या लक्षण देखने को मिलेंगे तो आपको Rhus tox मेडिसिन यूज करनी चाहिए, किन किन बीमारियों में इस मेडिसिन का यूज किया जाता है, और बहुत ही एक महत्वपूर्ण बात, किस पोटेंसी में आपको इस मेडिसिन का यूज करना चाहिए, किस पोटेंसी में यह सबसे अच्छे रिजल्ट्स देती है, कब तक रेगुलरली हम इस मेडिसिन का यूज कर सकते हैं, और एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात कि किन किन मेडिसिनों के साथ इसकी तुलना की जाती है। और साथ ही साथ मैं आपको जानकारी दूंगा इसकी कॉम्प्लीमेंट्री के बारे में कि इसकी कॉम्प्लीमेंट्री क्या होती है, इसके एंटीडोट्स क्या होते हैं। साथ ही साथ इनिमिकल्स के बारे में जानकारी दूंगा। इनिमिकल्स का मतलब होता है कि जब भी आप Rhus tox मेडिसिन यूज कर रहे हैं तो उसके साथ ऐसी कौन सी मेडिसिन है जो इसके साथ बिल्कुल भी यूज नहीं की जाती। तो आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी मिलेगी। यदि आप Rhus tox मेडिसिन यूज कर रहे हैं या Rhus tox मेडिसिन आप यूज करते हैं तो Rhus tox मेडिसिन की जारी जानकारी आपको पूरी तरह से होनी चाहिए, जो आज के इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। तो आपको वीडियो को आप अंत तक देखें, मेडिसिन को अच्छी तरह से समझे और मेडिसिन का यूज करके अपनी प्रॉब्लम्स को पूरी तरह से ठीक करें। तो चलिए देर ना करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, यदि आप हमारे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो रेड कलर की बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन की घंटी को प्रेस करें ताकि सभी लेटेस्ट मेडिसिन की अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। दोस्तों, यदि आप किसी भी लंबी बीमारी से सफर कर रहे हैं, उससे रिलेटेड यदि आप मेडिसिन जानना चाहते हैं तो रात्रि 9 बजे आप हमारी लाइव क्लिनिक ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, Rhus tox मेडिसिन को समझने से पहले Rhus tox मेडिसिन के बेलमार्क की नोट सिम्टम को हम सबसे पहले समझ लेते हैं। यदि इसके बेलमार्क की नोट सिम्टम की हम बात करें तो पेशेंट जब भी रेस्ट पोजीशन में आता है तो पेशेंट की तकलीफें बढ़ने लगती है। यदि वह कंटिन्यू पैदल चलते फिरते रहता है तो उसकी प्रॉब्लम्स ठीक हो जाती है। यह इसका बेलमार्क की सिम्टम है। यह दर्दी कंडीशन में यह बेलमार्क की सिम्टम पेशेंटों में हमें देखने को मिलता है। दूसरा बेलमार्क की सिम्टम की यदि हम बात करें तो पेशेंट्स की टंग, मैं यहाँ पिक्चर लगा देता हूं, आप देख लीजिए। पेशेंट्स की जो टंग होती है, जीभ होती है, सामने से रेड कलर की हो जाती है और साइड आइड साइड जो होती है नॉर्मल होती है। इस तरह की टंग आपको देखने को मिल रही है। तो आप Rhus tox मेडिसिन यूज कर सकते हैं। स्पेशली यह जो टंग का लक्षण है हमें सर्दी जुकाम खांसी में सबसे ज्यादा देखने को मिलता है। तो चलिए अब एक एक लक्षण हम समझ लेते हैं कि हमारे शरीर में क्या डिसीज और क्या लक्षण देखने को मिलेंगे तो इस मेडिसिन का हमें यूज करना चाहिए। पहले नंबर पे आता है दोस्तों बैक पेन। जब भी कमर दर्द का नाम आता है, जब भी कमर दर्द की पेशेंट्स को प्रॉब्लम होती है तो Rhus tox मेडिसिन का यूज किया जाता है। जैसे ही मैंने शुरुआत में आपको इसके बेलमार्क की नोट सिम्टम समझाया था, जब भी पेशेंट्स रेस्ट कंडीशन में आता है तो पेशेंट्स की तकलीफें बढ़ जाती है। और मैं सिंपल भाषा में आपको समझाऊं तो पेशेंट की जो है फ़र्स्ट मूवमेंट में कंप्लेंट्स बढ़ती है और we continue movement करते रहता है पेशेंट्स को तो पेशेंट्स की तकलीफ़ पूरी तरह से ठीक हो जाती है। जैसे ही आप सिटिंग पोजीशन में बैठे हैं, हल्का सा आप जैसे ही उठेंगे तो आपकी हल्के सी कमर में दर्द होगा। Will be continue आप जैसे काम करना चालू कर देंगे, उठना बैठना का काम चालू कर देंगे तो आपका दर्द धीरे धीरे करके कम हो जाएगा। तो उस कंडीशन में पेशेंट्स को Rhus tox मेडिसिन देने की आवश्यकता होती है और ब्रायोनिया की तुलना की जाती है। जस्ट अपोजिट ब्रायोनिया इसमें हमें देखने को मिलती है। ब्रायोनिया में क्या लक्षण हमें देखने को मिलता है? पेशेंट जैसे ही रेस्ट कंडीशन में आता है तो पेशेंट्स को कोई तकलीफ़ नहीं होती। फ़र्स्ट मूवमेंट भी करता है तो पेशेंट्स को कोई तकलीफ़ नहीं होती। हल्का फुल्का पैदल चलता है भी तो कोई भी तकलीफ़ नहीं होती। We continue पैदल चलने लगता है तो पेशेंट्स की तकलीफ़ बढ़ जाती है। तब हमें पेशेंट्स को ब्रायोनिया मेडिसिन देने की आवश्यकता होती है। इस मेडिसिन के साथ इसकी तुलना की जाती है। दोनों लक्षण मैच करके आप मेडिसिन यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट लक्षण आता है दोस्तों, इसका कफ कोल्ड खांसी में यह बहुत ही अच्छा काम करती है। जब भी नम हवा में आप जाते हैं, मौसम चेंजेस हो जाता है और पेशेंट्स को सर्दी, जुकाम, खांसी की प्रॉब्लम हो जाती है तो उस केस में बहुत ही अच्छा काम करती है। एकोनाइट के साथ इसकी तुलना की जाती है। जब भी पेशेंट्स नम हवा में जाता है तो पेशेंट्स की तकलीफें भी बढ़ जाती है, तब पेशेंट्स को एकोनाइट मेडिसिन देने की आवश्यकता होती है। यदि आप जब भी मौसम वेदर चेंजेस होते हैं, आपको सर्दी, जुकाम, खांसी की प्रॉब्लम होती है तो आप Rhus tox 30 पोटेंसी में यूज़ करें, चार बूंद सुबह, चार बूंद दोपहर में, चार बूंद रात में। बैक कंडी बैक पेन की कंडीशन में आपको 200 पोटेंसी में यूज करना है, चार बूंद सुबह और चार बूंद शाम को। कम से कम इस मेडिसिन का यूज आपको 25 दिन तक करना है। इसके बाद जो कॉम्प्लीमेंट्री है वह यूज कर लीजिएगा, आपकी प्रॉब्लम्स पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। जो कॉम्प्लीमेंट्री होती है मैं वीडियो के लास्ट में बताऊँगा, कुछ एनिमिकल्स भी आपको बताऊँगा और डोज साथ में ही मैं आपको बताते चल रहा हूँ। नेक्स्ट लक्षण आता है दोस्तों गाउट की केस में यहाँ बहुत ही अच्छा काम करती है। जब पेशेंट्स को गठिया बाव की प्रॉब्लम हो जाती है, बिग ज्वाइंट में सबसे ज्यादा दर्द इसमें देखने को मिलता है, तो उसमें Rhus tox मेडिसिन का यूज किया जाता है। उसकी इसको ठीक करने के लिए थर्टी पोटेंसी का यूज किया जाता है। जब भी आप थर्टी पोटेंसी में यूज करेंगे तो चार बूंद सुबह, चार बूंद दोपहर में, चार बूंद रात में यूज करेंगे। कंटिन्यू कम से कम दो महीने तक गाउट के केस में इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। नेक्स्ट आता है दोस्तों फीवर की केस में यहाँ बहुत ही अच्छा काम करती है। जिन पेशेंटों को भी ठंडी हवा में घूमने से फीवर आ जाता है, इसका जो फीवर होता है इंटरमिटेंट फीवर होता है, एक ही टाइम पे बार बार रिपीट फीवर होता है, तो उसमें Rhus tox मेडिसिन का यूज किया जाता है। 200 पोटेंसी में आपको यूज करना है, चार बूंद सुबह और चार बूंद शाम को। कंटिन्यू जब तक जब तक आपको फीवर रहता है तभी आपको मेडिसिन यूज करनी है। नेक्स्ट इसका सिम्टम्स हमें देखने को मिलता है एक्जिमा के केस में यहाँ बहुत ही अच्छा काम करती है। जिन पेशेंट को भी बहुत ज्यादा एक्जिमा की प्रॉब्लम्स होती है, वहां पे जो स्किन होती है वहां मोटी हो जाती है और मौसम जैसे ही चेंजेस होते हैं पेशेंट्स को वहां पे ईचिंग होती है, खुजान होती है, तब पेशेंट्स को हमें थर्टी पोटेंसी में मेडिसिन देने की आवश्यकता होती है, चार बूंद सुबह और चार बूंद शाम को। नेक्स्ट लक्षण आता है दोस्तों, यह अर्टिकेरिया के केस में बहुत ही अच्छा काम करती है। जिन पेशेंटों को भी दाने दाने छोटे छोटे से पित्ती उभर आती है, जिसे हम शीत पित्त के नाम से जानते हैं, उसमें अच्छा काम करती है। मौसम चेंजेस हो जाते हैं, तब पेशेंट्स के दाने निकल आते हैं, ईचिंग होती है, खुजान होती है, तो उस केस में Rhus tox मेडिसिन थर्टी पोटेंसी में यूज की जाती है। एपिस मेलिफिका के साथ इसकी तुलना की जाती है। एपिस मेलिफिका में भी इस मेडिसिन का यूज किया जाता है, पर आप विशेष याद रखें, जब भी आप Rhus tox मेडिसिन यूज करते हैं तो एपिस मेलिफिका मेडिसिन कभी भी इसमें यूज नहीं की जाती, इस बात का विशेष ध्यान रखा जाता है। नेक्स्ट लक्षण आता है रूमेटाइड अर्थराइटिस में बहुत ही अच्छा काम करती है, जिसे बात रोग के नाम से भी जाना जाता है। छोटे छोटे स्मॉल जॉइंट्स में हमेशा दर्द बना रहता है, कंटिन्यू हमेशा दर्द बना रहता है, तो थर्टी पोटेंसी में यूज किया जाता है। चार बूंद सुबह, चार बूंद दोपहर में, चार बूंद रात में, कंटिन्यू कम, कम से कम थ्री मंथ तक इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। नेक्स्ट लक्षण आता है हेडेक के केस में यह बहुत ही अच्छा काम करती है। जिन पेशेंटों को भी हमेशा दर्द बना रहता है, मौसम चेंजेस होता है, दर्द हो जाता है, कभी दर्द स्टार्ट हो जाता है और दर्द इस तरह से होता है कि सर फट जाएगा इस तरह से लगता है, तब थर्टी पोटेंसी में उस कंडीशन को ठीक करने के लिए मेडिसिन का यूज किया जाता है। चार बूंद सुबह, चार बूंद दोपहर में, चार बूंद रात में, कंटिन्यू कम से कम इस मेडिसिन का यूज एक महीने तक किया जाता है। साथ ही साथ बायो कॉम्बिनेशन नंबर बारह का यूज किया जाता है, जिसमें पेशेंट्स की कंप्लेंट पूरी तरह से ठीक हो जाती है। नेक्स्ट लक्षण आता है ज्वाइंट पेन में यह बहुत ही अच्छा काम करती है, चाहे वह बिग ज्वाइंट में आपको पेन हो रहा है, चाहे आपको स्मॉल ज्वाइंट में पेन हो रहा है, तो उसमें इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। कहीं भी यदि दर्द की प्रॉब्लम आती है तो इस मेडिसिन का उसमें यूज किया जाता है। थर्टी पोटेंसी में आपको यूज करना चाहिए। चार बूंद सुबह, चार बूंद दोपहर में, चार बूंद रात में, कंटिन्यू जब तक दर्द की कंडीशन आपको बनी रहती है तब तक आप इस मेडिसिन का यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट लक्षण इसका हमें यहाँ देखने को मिलता है थ्रोट इन्फेक्शन में यहाँ बहुत ही अच्छा काम करती है। जिन पेशेंटों को भी गले में बार बार इन्फेक्शन हो जाता है, टॉन्सिलाइटिस की प्रॉब्लम हो जाती है, गले में सूजन आ जाने आने लगती है, आवाज जब पेशेंट से बोलता है तो आवाज प्रॉपर तरीका से नहीं निकल पाती, गला बैठ जाता है, तो उसमें यहाँ बहुत ही अच्छा काम करती है। थर्टी पोटेंसी में कंडीशन में इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। साथ ही साथ डायरिया के केस में यहाँ बहुत ही अच्छा काम करती है। वाइटरी डायरिया होता है, जब भी मौसम चेंजेस होता है, पेशेंट्स को इन्फेक्शन हो जाता है, तो वाइटरी डायरिया हमें देखने को मिलता है। साथ ही साथ पैचेस की पेशेंट्स को प्रॉब्लम हो जाती है तो टू पोटेंसी में यूज किया जाता है। चार बूंद सुबह और चार बूंद शाम को, चार दिन में ही पेशेंट्स की जो कंप्लेंट होती है वह पूरी तरह से ठीक हो जाती है। दोस्तों मैंने आपको मेडिसिन के साथ मेडिसिन का डोज, मेडिसिन का रिपीटेशन बताते चला है, फिर भी एक बार डोज का रिपीटेशन मैं आपको समझा देता हूं। थर्टी पोटेंसी में जब भी मेडिसिन का यूज किया जाता है तो दिन में तीन बार मेडिसिन का यूज किया जाता है। टू हंड्रेड पोटेंसी में दिन में एक बार रेगुलर पेशेंट को जब तक प्रॉब्लम होती है तब तक मेडिसिन का यूज किया जाता है। एक महीने तक भी मेडिसिन का आप टू हंड्रेड पोटेंसी में यूज कर सकते हैं। एक्यूट कंडीशन में दो बार मेडिसिन का रिपीटेशन किया जाता है, मैंने वीडियो के साथ में ही आपको बताते चला है। बने पोटेंसी में सप्ताह में एक बार चार बूंद सीधे डायरेक्ट जीभ में इसको लिया जाता है। अब बात करेंगे दोस्तों इसकी कॉम्प्लीमेंट्री के बारे में कि इसकी कॉम्प्लीमेंट्री क्या होती है। दोस्तों इसकी कॉम्प्लीमेंट्री होती है ब्रायोनिया एल्बा। ब्रायोनिया इसकी कॉम्प्लीमेंट्री है। जब भी आप Rhus tox मेडिसिन यूज करते हैं तो उसके बाद आपको ब्रायोनिया एल्बा मेडिसिन यूज कर लेनी चाहिए ताकि आपकी यह कॉम्प्लेंस जो भी है पूरी तरह से ठीक हो जाए, हो सके। यदि एंटीडोट्स की बात करें तो दोस्तों एंटीम टाट इसकी एंटीडोट है। जब भी आप Rhus tox मेडिसिन यूज करते हैं तो एंटीम टाट मेडिसिन साथ में बिल्कुल भी आपको यूज नहीं करनी है, इस बात का हमेशा आपको ध्यान रखना है। इनिमिकल्स के बारे में यदि हम आपको बताएं तो इनिमिकल्स का मतलब होता है जब भी आप Rhus tox मेडिसिन यूज कर रहे हैं तो साथ में आपकी कौन सी मेडिसिन नहीं चलती, जिसका नाम है दोस्तों एपिस मेलिफिका। शुरू में ही मैंने आपको बताया था जब भी आप Rhus tox मेडिसिन यूज कर रहे हैं तो एपिस मेलिफिका साथ में बिल्कुल भी यूज नहीं की जाती, इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है। इस तरह से आपको मेडिसिन यूज करना है। यदि हम एग्रावेशन विथ एमेलोरेशन की बात करें तो पेशेंट्स का एग्रावेशन जो होता है ठंड के समय, बरसात के मौसम में पेशेंट्स को एग्रावेशन हो जाता है। जब भी वह कई बार रेस्ट पोजीशन में आता है तो पेशेंट्स की तकलीफें शुरुआत में बढ़ जाती है। यदि एमेलोरेशन की बात करें तो गर्म के गर्म मौसम में पेशेंट्स में कोई तकलीफ नहीं होती, वी कंटिन्यू पेशेंट्स चलते रहता है तो पेशेंट्स को किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम से नहीं होती। या एग्रावेशन विथ एमेलोरेशन पेशेंट्स में हमें देखने को मिलते हैं। यदि आपको किसी भी तरह का कोई भी कंफ्यूजन है तो कमेंट बॉक्स में आप हमसे किसी भी तरह का कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। यदि आपको किसी भी तरह की कोई भी लॉन्ग टर्म डिसीज है, यदि आप ऑनलाइन कंसल्ट करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के नीचे पूरी जानकारी दी गई, स्क्रीन में अपना व्हाट्सएप नंबर दे देता हूं, आप हमसे भी कंसल्ट कर सकते हैं। तो आशा करता हूं दोस्तों यह वीडियो आपको अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, रेड कलर की बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की घंटी को जरूर प्रेस करें ताकि सभी लेटेस्ट मेडिसिन की अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।